हेलो फ्रेंड्स आज मैं बीट्रूट पूरियल बनाने वाली हूँ ये सबजी बहुत ही टेस्टी बनती है और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि बीट्रूट्स में बहुत सारे निूट्रियंट्स यानि पोशक तत्वा पाए जाते हैं बीट्रूट में बहुत ही कम मात्रा में कैलोरिज होती है और बीट्रूट में भरपूर फाइबर होता है जिनको बीट्रूट'd खाना बिल्कुल पसंद नहीं है खास करके बच्चे वो भी इस सबजी को बहुत ज्यादा पसंद करेंगे क्योंकि इस सबजी बहुत ही टेस्टी बनती है रेसिपी को ट्राइ करें रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करके पास वाली बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो के आपडेट्स आपको मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं बीटूट पोरियल बनाने के लिए मैं बता देती हूँ यहां में क्या क्या चाहिए तो मैंने यहां लैसुन को काट कर लिया है तीन से चार लैसुन के कलियों को मैंने लंबे टुकडों में काट लिया है अगर लैसुन नहीं खाते हैं तो स्कीप कर सकते हैं बिना लैसुन के भी यह सबजी बहुत ही स्वादिश्ट बनती है एक हरी मिर्च मिर्च को आप अपने स्वात के अनुसार ले सकते हैं एक मीडियम साइस का ओनियन जिसे हम लंबे टुकडों में काट कर लेंगे थोड़ा सा नारियल इसे हम पील करके मिक्सी में पीस कर डालेंगे छे छोटे साइस के बीट रूट इसे मैंने पील करके लिया है सरसो टेंपरिंग के लिए एक छोटा चमच आठ से दस कड़ी पत्ते एक निम्बू जिसका बस थोड़ा सा ही हम जूस बना कर यूस करेंगे मसालों में ज्यादा बस कुछ नहीं चाहिए हमें नमक, स्वात के अनुसार, चिली फ्लेक्स और टर्मरिक पावडर अब नारियल को हम पिल कर लेंगे एक पिलर की मदद से और छोटे पीसे में काट लेंगे अब मैं नारियल को इस मिक्सर जार में डाल दूँगी और नारियल को ग्राइंड कर लूँगी तो देखिए नारियल को ठीक ऐसे ही हमें ग्राइंड करना है एक भी टुकड़ा इसमें नहीं है नारियल को आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं अब हम प्यास को ऐसे स्लाइस में काट लेंगे अब चलिए हम बीट रूट को तयार कर लेते हैं तो मैंने एक ग्रेटर ले लिया है सबसे पहले हम बीट रूट को ग्रेट करेंगे ग्रेट करते वक्त हमें अपने हाथों का ध्यान रखना है नहीं तो हाथ कटने का डर रहता है तो देखिए मैंने बीट रूट को ग्रेट कर लिया है अब हम बढ़ते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ अब इक पैन को मैंने गैस पर रखा है इसमें दो से तीन बड़े चम्मच तेल डाल दूँगी अब हम इसमें वान फोर्ट चम्मच हिंग डालेंगे अगर पावडर हिंग डाल रहे हैं तो थोड़ा ज्यादा डालें हाफ टीफ स्पून डालिए अब डालेंगे आधा चम्मच मस्टर्ड सीट्स देखिए सरसो क्रैकल हो रही है अब मैं इसमें गार्लिक डाल दूँगी ग अब मैं इसमें कड़ी पत्ते डाल दूँगी कड़ी पत्तो को तोड़ कर डालेंगे कुछ सेकेंड तक इसे पका लेंगे अब मैं इसमें एक हरी मिर्च को काट कर डाल दूँगी मिर्च को आप अपने स्वात के अनुसार डाल सकते हैं थोड़ा ज्यादा भी ले सकते हैं अब हम इसमें प्यास डाल देंगे, प्यास को थोड़ा नरम होने तक पका लेंगे, अब देखिए प्यास नरम हो गई है और एक अच्छी सिसमें ला रही है इसमें से, अब मैं इसमें बीट रूट डाल दूँगी, और प्यास के साथ मिला कर तीन से चार मिनट तक ट्राई करूँगी कौवर नहीं करना है बीट रूट को हमने ग्रेट करके डाला है तो बीट रूट बहुत ही जल्दी पक जाती है अब हम इसमें सुखे मसाले डाल देते हैं हल्दी पाउडर वानफोथ चोटा चमच, चीली फ्लेक्स आधा चोटा चमच, नमक अपने स्वात के अनुसार सब कुछ अच्छे से मिला कर पकाएंगे जब तक की बीट रूट अच्छे से पकना जाए बीट रूट में एक रॉस मिल होती है, जब तक ये बीट रूट का रॉस मिल चलाना जाए तब तक हमें बीट रूट को अच्छे से फ्राई करके पकाना है अब देखिए बीट रूट अच्छे से पक गई है, मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरह से पकाया है और बीट रूट नरम भी हो गई है अब हम इसमें नारियल डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे नारियल डाल कर बस एक मिनट तक ही पकाएंगे अब हम उपसे थोड़ा सा चौप ठरा धनिया डालेंगे और बीट रूट पोरियल तयार है बॉइल राइस के साथ या रोटी चपाती के साथ ये सबजी सबसे अच्छी लगती है रेसिपी को एक बस ज़रू ट्राइ करें ये सबजी बहुत ही हल्दी होती है और साथी साथ बहुत टेस्टी भी होती है तो बीटरोट पोरियल बनाईए और मुझे कॉमेंट्स कीजिए वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए ताकि मैं और भी तरह-तरह के मज़ेदार रेसिपीस के वीडियोस आपके साथ शेयर कर सकूँ वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिवस के चाथ शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और पास ही में जो बेल आइकन है उसे भी फटाफट क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आप देख पाएं सबसे पहले तो जल्द मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर और गुडबाई